गुड आफ्टरनून छात्रों, मैं आपका व्यावसायिक शिक्षक दीपक सिंह और महावीर इंटर कॉलेज मलिकपुरा से। एक छोटी नोटिस है, मैं देख रहा हूँ बहुत से यूट्यूबर्स जो आपको बातें कुछ कह रहे हैं कि कोई नहीं होगा फेल और ऐसी ऐसी बातें आ रही हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपको बहुत पहले ही क्लास में बता रखी हैं और आप सब लोग जानते हैं और इस चीज़ को मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। और इसमें वही चीज़ है क्लास बारह के स्टूडेंट्स की आपको में कोई fail nahi hoga। और दूसरा ये कि आप जो पेपर है, जैसे कि आपका सामान्य हिंदी है सौ नंबर का, तो इसमें आपको बस fail नहीं होना है। तो क्योंकि हिंदी तो एक मातृभाषा भी है, इसमें आप fail ना हो तो ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। इसमें fail होता भी नहीं है कोई, आज तक मेरे क्लास में तो कभी नहीं हुआ बीस पच्चीस साल के रिकॉर्ड में मेरे। दूसरा आपका सामान्य आधारित विषय है सौ नंबर का। तीसरा रेडियो टीवी के पांच पेपर हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के, जो आप जानते हैं अच्छी तरह से, और मैंने इसमें आपको समझा के रखा है। क्या समझाया था मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि आप paper one two three four five six five तक के मेरे जो भी वीडियोज़ हैं उनको देख के अगर आप सेम, मतलब अगर मान लीजिए प्रश्न का उत्तर नहीं आ रहा तो क्या लिखना है, तो जो आप पढ़ के गए हैं वही आपको लिखना है। अगर आप इतना भी करते हैं तो आपको कोई fail नहीं करेगा। मैंने क्लास में आपको और पर्सनली भी आपको समझाया है, बताया है इस चीज़ को। आज नहीं बता रहा हूँ मैं, पहली बार नहीं बता रहा हूँ, आज इक्कीस तारीख है तो मैं ये अप्रैल में, मार्च में मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको फरवरी में ये चीज़ बता चुका हूँ कि आपको कोई fail नहीं करेगा, क्योंकि कोरोना का एक ऐसा प्रकोप है महामारी का, तो इसमें आपको पूरा फ़ायदा आपको मिलेगा। और इस बार 80 परसेंट की मैंने आपसे डिमांड भी कर रखी है कि 80 परसेंट से, क्योंकि पिछले बार 76 परसेंट था हाईएस्ट रिजल्ट दया रजनीश यादव जी का, तो इसको क्रॉस करना है आपको और 80 से प्लस लाना है आपको नंबर। तो ये तो आप क्लास बारह के स्टूडेंट्स को मैं फिर एडमिट कार्ड के बारे में मैं बता दूं कि 24 अप्रैल से पहले, मतलब 24 अप्रैल से आपका एग्ज़ाम होना ही है, तो उससे पहले आप एक हफ़्ता पहले आपका आ जाएगा एडमिट कार्ड, तो आप आके निःशुल्क प्राप्त कर लें। ये कोई हमारा कॉलेज प्राइवेट तो है नहीं कि इसमें आपको एडमिट कार्ड ना मिले तो आप पैसा लिया जाए, तो निःशुल्क आपको मिल जाएगा। मैं भी रहूँगा आप क्लास में, तो आप इसको हम ही से ले लीजिएगा अगर ऐसा आपको कोई संकोच हो तो। और साथ ही साथ आप सेंटर पूछते हैं, सेंटर कहाँ गया, अरे सेंटर कहीं भी चला जाए, दिल्ली चला जाए, हमें नकल नहीं करनी है तो फिर नहीं करनी है। तो और नकल के लिए हम लोग पच्चीस बीस पच्चीस साल से कोई लड़का मेरा नकल तो नहीं किया आज तक, तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपका सेंटर जखनिया में जहाँ भी होगा, मैं भी फिर भी मैंने एक वीडियो दिया है इसके ऊपर आपको कि सेंटर कहाँ है कैसे है, तो आप लोगों के फ़ोन्स आते रहते हैं कि सर नकल, सॉरी सेंटर कहाँ गया, तो सेंटर को छोड़िए, सेंटर की आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। मैंने आपको शुरू में ही कहा कि इन चारों पेपर में आपको सामान्य हिंदी, सामान्य आधारित विषय, रेडियो एंड टीवी और जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स आप कह लें, पुराने नाम है इसका, और एक तो पेपर जो आपने लिया होगा, जो भूगोल, अंग्रेजी, जिसने जो भी लिया है, तो इसमें कोई fail nahi hoga इस बार, ये अच्छी तरह से आप जान लें। और प्रैक्टिकल आपका हो ही चुका है, प्रैक्टिकल मैंने कराई दिया आप लोगों का, बोर्ड का प्रैक्टिकल आपका सेंटर वहीं था, कॉलेज पे ही था, आप लोगों ने दिया ही है, अच्छा नंबर आप लोगों ने पाया है प्रैक्टिकल में, मिला होगा निश्चित रूप से, क्योंकि आपके सारे वर्ष पूरे थे, तो वो तो हो चुका है। अब ये आपका तीन चार पाँच छः सौ नंबर का ये पेपर है आपका, तो ये छः सौ नंबर में आप आराम से कहीं fail नहीं होना है आपको। खैर fail तो हम लोग कभी नहीं हुए हैं, लेकिन इस बार के कोरोना का फ़ायदा व्यावसायिक छात्रों को पूरी तरह से लेना है। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ व्यावसायिक शिक्षा, ये मैंने नहीं लिखा था, व्यावसायिक शिक्षा। तो इसमें आप पूरी तरह से आप अलर्ट रहें, और अलर्ट इस बात के कि 80 परसेंट प्लस, 80 परसेंट ये मुझे चाहिए ही चाहिए, क्योंकि इस बार का रिज़ल्ट आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और इस चीज़ को आज लोग कह रहे हैं और यूट्यूब में अपना जो वो सब्सक्राइब करने वाला, लाइक करने वाला चैनल बता रहे हैं वाले, तो आपको ऐसा नहीं कुछ करना है। आप सिंपल वे में जाएंगे और नकल की आपको आवश्यकता है ही नहीं है। और आप क्योंकि आपने प्रैक्टिकली हर चीज़ें देख ली हैं, जान ली हैं, समझ ली हैं, और चौराहे चट्टी पर हर जगह इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है, सब आदमी जान रहा है, और पेपर भी पांचों आपके क्लियर हैं, हमारे वीडियोस में हैं। तो आप वीडियोस को सुन के अगर भी अगर गए और अपने पाँच क्वेश्चन दस क्वेश्चन जो भी आपने याद किए, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा लंबा नहीं लिखना। वैसे भी हमने पाँच लाइन दस लाइन हमारे में लिखा ही जाता है, तो आप पाँच लाइन दस लाइन वाला अब वो भी मतलब पाँच दस लाइन में ही आपको उत्तर देना है। अब तो दस लाइन भी मैं नहीं कहूँगा, दो पेज भी नहीं कहूँगा, आप एक पेज के अंदर पाँच लाइन दस लाइन जो भी लिखिए। अगर आ रहा है तो बहुत ज़्यादा लिखने की कोशिश मत करिएगा, पाँच दस लाइन से ज़्यादा मत लिखिएगा। तो और मान लीजिए कोई क्वेश्चन है नहीं आ रहा है, तो उस क्वेश्चन की में आप सही बातें लिखिएगा। ये नहीं कि आप उसमें, खैर हमारे class में कोई मेरा बच्चा तो नहीं लिखता, लेकिन मैं कापियाँ जाँचता हूँ तो अक्सर देखता हूँ उसमें कोई बिरहा लिख देता है, कोई लिख देता है कि सर पास कर दीजिए। कोई रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप हर क्वेश्चन को, मैं हमेशा कहता हूँ कि हर क्वेश्चन को आपको कॉपी में क्वेश्चन नंबर डाल के उसके अंदर आपको कुछ जो आ रहा है, मान लीजिए पिछला ही क्वेश्चन आ रहा है तो आप रिपीट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको जितना आ रहा है उतना ही लिखिए। और जो आप पढ़ के गए हैं, सुन के गए हैं वीडियो से, जो class से, जैसे भी आप सुन के समझ में आया आपको, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग मेरी इज्जत को बचाएंगे। और इस बार 80 परसेंट प्लस, इससे नीचे के बच्चों को मैं नहीं मानूंगा कि वो पास हैं, क्योंकि 76 75 तो अक्सर आपको मिल ही जाता है, जिसमें कि नकल आपने कभी करते नहीं हैं। तो 75 जब आपको मिल जा रहा है तो इस कोरोना का अवसर का फ़ायदा उठाइए और इस बार जो है 85 परसेंट प्लस कर सकते हैं, 90 परसेंट तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि उसमें दो तीन छात्र मेरे class में इस बार ऐसे हैं जिनमें दिख रहा है मुझे कि वो 90 प्लस भी कर सकते हैं।
तो मेरी पूरी पूरी आपके साथ शुभकामनाएँ आपके साथ हैं क्लास बारह के साथ। और क्लास ग्यारह के छात्रों को मैं कहना चाहूँगा कि एक अप्रैल से उनका गृह परीक्षा का मैंने ग्रुप में वीडियो डाला भी है, कोई उसमें लाइक सब्सक्राइब का कोई मतलब नहीं बनता। एक अप्रैल से आपका गृह परीक्षा होगी, जो पहला दिन आपका फ़र्स्ट अप्रैल को सामान्य हिंदी है, सभी को आना है। और मैसेज भी मैंने प्रॉपर आपको किया है, तो इसमें आप थोड़ा मास्क वगैरह लेके आइएगा, बस इसी की है। बाकी सैनिटाइज़र मेरे पास है, मैं आपको दे दूँगा और उससे आपका कोई दिक्कत नहीं आएगी। और एडमिट कार्ड भी आपको 24 अप्रैल से पहले क्लास 12 के लड़कों के लिए मैंने दिया है। और क्लास 11 को बस इतना ही कहना चाहूँगा कि वो परीक्षा में एडमिट ज़रूर हों और 80 परसेंट प्लस से आपको पास होना है इस बार। अगर ये आप कर देते हैं तो यही मेरे लिए गुरुदक्षिणा होगी। बहुत बहुत धन्यवाद छात्रों। और कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप डायरेक्ट फ़ोन करके मुझसे बात कर सकते हैं। Thanks.